नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम टाइप्स ऑफ ओव्यूल्स के बारे में पढ़ेंगे। ओव्यूल जो कि मेगास्पोरेंजियम होती है, जिसमें मेगास्पोर का फॉर्मेशन होता है। Depending upon the relative position of micropyle and chalazal at and at maturity, यानी चेलेजा और माइक्रोपाइल की पोजीशन के आधार पर छह प्रकार के ओव्यूल्स रिकॉग्नाइज किए जा चुके हैं, जिसमें फर्स्ट टाइप है एट्रोपस और ऑर्थोट्रोपस, सेकंड है एनाट्रोपस, थर्ड है कंपाइलोट्रोपस, फोर्थ है हेम्फीट्रोपस, फिफ्थ है हेमी एनाट्रोपस और हेमीट्रोपस ओव्यूल, और सिक्स्थ है सर्सिनीट्रोपस ओव्यूल, सर्सिनोट्रोपस ओव्यूल जो कि रेयर कंडीशन में पाया जाता है। ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल में माइक्रोपाइल और फ्यूनिकुलस एक ही लाइन में अरेंज होते हैं। जब अनइक्वल ग्रोथ के कारण से, यूनिलेटरल ग्रोथ के कारण से ओव्यूल जो फ्यूनिकुलस और माइक्रोपाइल एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं, तब वो एनाट्रोपस ओव्यूल बनता है, जो कि सबसे कॉमन टाइप का होता है एंजियोस्पर्म्स में। डेविस ने बताया कि 82% एंजियोस्पर्मिक फैमिली जो होती हैं उनमें एनाट्रोपस ओव्यूल पाए जाते हैं। कंपाइलोट्रोपस यानी curvature is less than anatropous, और curvature of ovule also affect the nucellus, so the nucellus also become horseshoe shaped. Ovule is called amphitropous. या इन हेमी एनाट्रोपस और amphitropous ovule the funiculus is at right angle to nucellus and the integument. इसी प्रकार से कैक्टेसी के अंदर सर्सिनोट्रोपस पाया जाता है, स्पेशल टाइप का ovule. Initially nucellar protuberance is in line with axis, due to unilateral growth it becomes anatropous and the curvature अगर कंटिन्यू रहता है तो उसके बाद again point upward the fully formed ovule. Now सबसे पहले हम बात करते हैं एना एट्रोपस या ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल की, जो कि ए डायग्राम ए में आप देख रहे हैं। Body of atropous ovule is upright, सीधा आपको दिख रहा है, and the micropyle, chalaza and funicle तीनों एक स्ट्रेट लाइन में दिखाई आपको दे रहे हैं। तो इस प्रकार के ओव्यूल जो कहलाते हैं एट्रोपस या ऑर्थो प्रिमिटिव टाइप के ओव्यूल कहलाते हैं।
जो लबकी, जबकि जो लगभग 20 फैमिली एंजियोस्पर्म्स की हैं उनमें पाए जाते हैं। जैसे पोलीगेनेसी है और पाइपरेसी, इनके अंदर ये पाए जाते हैं और 20 फैमिलीज़ के अंदर पाइपरेसी पोलीगेनेसी जो है मेन इसमें दिखाई देती हैं। एनाट्रोपस ovule सेकंड है एनाट्रोपस ovule. इस टाइप के ovule जो हैं वो एक टिपिकल ovule होते हैं जिसमें due, due to unilateral growth of funicle whole body जो होती है ovule की इन्वर्टेड हो जाती है थ्रो 180 डिग्री, जिसके कारण से माइक्रोपाइल जो होता है वो फ्यूनिकल के बेस के पास में ही आ जाता है, नीचे की तरफ मुड़ के आ गया है डायग्राम में देखो। द न्यूसिलस रिमेन स्ट्रेट, यानी माइक्रोपाइल और chalaza line one line and funicle lie parallel to it. एक लाइन में ये होंगे और एक लाइन में फ्यूनिकल। ये सबसे कॉमन टाइप का होता है और several families of both dicots and monocots में ये पाया जाता है, मोस्ट टिपिकल है। तो लगभग 204 फैमिली जो हैं उनके अंदर पाया जाता है। एग्जाम्पल में जैसे आपको एग्जाम्पल हम बात करें सिम्पेटली के जितनी भी फैमिलीज हैं उनके, उनमें सब में ये पाया जाता है, मोस्ट प्रोमिनेंट टाइप का ovule है। नेक्स्ट है कंपाइलोट्रोपस ovule. कंपाइलोट्रोपस ovule जो होते हैं इस टाइप के ovule में कर्व्ड बॉडी होती है और लेकिन इनका कर्वेचर जो होता है एनाट्रोपस की तुलना में कम होता है, वो बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं, थोड़ा घूम के रह जाते हैं। As such, the micropyle or chalaza are not in straight line and funiculus right at right angle to the chalaza. Chalaza, micropyle और चलेजा, चलेजा हैं वो एक लाइन में नहीं है क्योंकि माइक्रोपाइल नीचे की तरफ आ गया और चलेजा ऊपर इसकी साइड में रह गया है। और funiculus and the funicle light at right angle to chalaza, chalaza के राइट एंगल पर ही फ्यूनिकल है, तो इसलिए कंपाइलोट्रोपस ओव्यूल्स आर अकर्स इन किसमें, फैमिलीज लाइक कैपेरिडेसी, चीनोपोडिएसी, इनके अंदर पाया जाता है। लगभग 5 फैमिलीज के अंदर कैपेरिडेसी, चीनोपोडिएसी के अंदर ये देखने को मिलता है कंपाइलोट्रोपस ovule. सी से कैपेरिडेसी एंड चीनोपोडिएसी। Now next है कंपाइलोट्रोपस के बाद नेक्स्ट है हेमी एनाट्रोपस या हेमीट्रोपस ovule. हेमी एनाट्रोपस या हेमीट्रोपस ovule. इस टाइप के ovule में बॉडी है वो लगभग 90 डिग्री पर कर्व कर जाती है, टर्न हो जाती है ovule की बॉडी, और ये हॉरिजेंटली पाया जाता है किसके ऊपर, फ्यूनिकल के ऊपर। और hence the micropyle and chalaza are on an horizontal line, एक ही लाइन में होते हैं। और इसके अंदर डायग्राम में आप, अ, जो देख रहे हैं हेमी एनाट्रोपस के अंदर ई, डायग्राम ई में आप क्या देख रहे हैं कि इसमें micropyle and chalaza on one horizontal line and funicle at right angle to this line. Hemi anatropous ovules जो होते हैं वो मेंबर्स ऑफ रेननकुलेसी, प्रीमुलेसी इनके अंदर पाए जाते हैं। इसके अलावा ये जो हेमी एनाट्रोपस ovule जो होते हैं लगभग थर्टीन फैमिलीज़ के अंदर मोस्ट प्रोमिनेंट होते हैं। प्रिमुलेसी, मालपीगिएसी इनके अंदर ये देखने को मिलते हैं। Now next है कंपाइलोट्रोपस ओव्यूल्स। कंपाइलोट्रोपस ovule वो ovule होते हैं जिनमें कर्ड बॉडी तो होती है बट डी डायग्राम डी में आप देख रहे हैं, लेकिन curvature is less than that of anatropous ovule. Anatropous ovule की तुलना में कर्वेचर कम होता है और एज सच माइक्रोपाइल और chalaza are not in a straight line and funicle lie at the right angle of the chalaza. ये वैसे ही है। Campylotropous ovules are known to occur in family कौन कौन सी, कैपेरिडेसी, चीनोपोडिएसी के अंदर पाए जाते हैं। कंपाइलोट्रोपस ovule मुख्य रूप से फाइव फैमिलीज कैपेरिडेसी, चीनोपोडिएसी के अंदर देखने को मिलते हैं। Now amphitropous ovule, ऐसे ovule जिसमें इस तरह के ovule जिसमें pronounced curvature, curved body like that of anatropous ovule, anatropous ovule की तरह से ही होती है, लेकिन एम्ब्रियोशैक ovule के अंदर जो होता है वो भी बेंट हो जाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है डी में। और जैसे ही कर्व होता है एम्ब्रियोशैक भी उसी के साथ कर्वेचर में आ जाता है। और micropyle and, uh, but here the embryo sac within ovule also bend and become horseshoe shaped, घोड़े की नाल जैसा हो जाता है।
एम्फीट्रोपस ओव्यूल्स जो होते हैं पाए जाते हैं मेंबर्स ऑफ लोगेनिएसी, एलिसमेसी, ब्यूटामेसी, इनके अंदर ये पाए जाते हैं। एम्फीट्रोपस ओव्यूल्स लगभग फोर फैमिलीज हैं, क्रोसोमेटेसी, लेटनेरिएसी, इनके अंदर ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट है सर्सिनोट्रोपस ओव्यूल्स। सर्सिनोट्रोपस ovule जो कि कैक्टेसी फैमिली का ही एक स्पेशल टाइप का ovule है और बहुत ही रेयर कंडीशन में पाया जाता है। इनिशियली जो न्यूसिलर प्रोट्यूबरेंस होती है in line with axis, due to unilateral growth it become anatropous and as the curvature continue it uh, again become orthotropous. इसमें फ्यूनिकुलस लॉन्ग होता है और एक कंप्लीट सर्कल बना लेता है ovule के चारों तरफ, जैसा कि डायग्राम अप में आप देख रहे हो। और पहले जैसे ovule होता है प्रिमिटिव टाइप, पहले ऑर्थोट्रोपस, फिर एनाट्रोपस और फिर ऑर्थोट्रोपस, अगेन ऑर्थोट्रोपस, यानी जो कर्वेचर होता है वो 360 डिग्री पर होता है। और इस तरह के ovule जो हैं वो मुख्य रूप से पाए जाते हैं फैमिली कैक्टेसी के मेंबर और कुछ मेंबर्स प्लम्बेजिनेसी के अंदर भी पाए जाते हैं। तो कैक्टेसी के अंदर, प्लम्बेजिनेसी के अंदर प्लम्बेगो और कैक्टेसी के अंदर ओपेंशिया है, फाइलोकैक्टस है, इनके अंदर ये पाए जाते हैं। और इनमें कर्वेचर जो होता है बहुत ज़्यादा होता है। कर्वेचर होने के कारण से इस तरह की सिचुएशन पैदा हुई है। कैक्टेसी के अंदर ही एयर स्पेस पाए जाते हैं, वो जो कि हमने इसके बारे में पहले पढ़ा था। तो इस प्रकार स्टूडेंट्स हमने ovule के टाइप के बारे में पढ़ा। Thank you.